Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज इस वीडियो में मैं आपको wipro smart L E D bulb unboxing करके दिखाने जा रहा हूं और साथ ही साथ मैं आपको सेटअप भी बताऊंगा किस तरह से आप इको डॉट डिवाइस से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, साथ ही साथ विप्रो ऐप से भी किस तरह से आप सेटअप कर सकते हैं। तो चलिए इसका unboxing करते हैं। तो ये विप्रो बल्ब मैंने वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मंगवाया है, जबकि इसकी प्राइस है five ninety nine rupees Amazon पे। तो ये मुझे एक्सक्लूसिव ऑफर पे मिला था क्योंकि मैंने इको डॉट डिवाइस खरीदा था, तो मुझे ये वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिला है एक्सक्लूसिव ऑफर, जो कि मुझे ईमेल द्वारा एक्सक्लूसिव ऑफर के बारे में नोटिफाई किया था। तो यहाँ पे देख लीजिए वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ मैंने इसको पे किया है परचेज करने के लिए। तो चलिए देखते हैं। तो ये है हमारा wipro smart L E D bulb. तो बाहर से इस तरह से आपकी आपको कुछ पैकिंग मिलेगी। यहाँ पे स्मार्ट एलईडी बल्ब करके लिखा हुआ है। नाइन वोल्ट का बल्ब है ये एलईडी बल्ब, तो वाईफाई एनेबल्ड बल्ब है। तो यहाँ पे सभी फीचर मेंशन्ड है, मतलब आप ये बल्ब एलेक्सा से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और वॉइस से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो सभी फीचर्स यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है कि ये बल्ब एलेक्सा कंपेटेबल है करके। तो बैक पोर्शन के अंदर यहाँ पे सभी स्पेसिफिकेशन यहाँ पे लिखे गए हैं बल्ब के बारे में। इसकी एम आर पी है टू ज़ीरो नाइन नाइन, दो हज़ार नाइन्टी नाइन रुपीज़। और यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल्स है और यहाँ पे नीचे इंस्ट्रक्शंस है। यहाँ पे साइड में यहाँ पे देख लीजिए इस आर जी बी लाइट से मतलब सोलह मिलियन कलर्स ये प्रोड्यूस कर सकता है। वाइट ट्यूनेबल लाइट्स है, एलेक्सा वॉइस कंट्रोल सपोर्ट करती है और हम इसको शेड्यूल और टाइम भी टाइमर भी आप सेटअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे अमेजन का कुछ स्टिकर है प्राइसिंग का और बारकोड उनका। तो चलिए अभी इसको हम ओपन करके देखते हैं। तो ये है हमारा स्मार्ट एलईडी बल्ब। आप डिफरेंशिएट नहीं कर पाओगे नॉर्मल और स्मार्ट एलईडी बल्ब ऐसे बाहर से, पर यहाँ पे विप्रो की ब्रांडिंग है। बहुत ही हैवी है, मतलब वेट फील कर सकते हैं आप, हैवी है। नाइन वोल्ट जो इससे जैसे नाइन वोल्ट का रेगुलर बल्ब आता है उसके हिसाब से बहुत ही हैवी है ये बल्ब। और यहाँ पे सभी डिटेल्स दिए गए हैं बल्ब के बारे में, तो इसको साइड में रखते हैं। और ये है इसका मैनुअल गाइड, यहाँ पे सब इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं इस मैनुअल में, मतलब किस तरह से आप ये बल्ब सेटअप कर सकते हैं और कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो इसको हम अभी साइड में रखते हैं। तो ये है unboxing. तो चलिए अब हम इसको चालू करके देखते हैं, होल्डर को प्लग इन करके देखते हैं। तो ये है होल्डर और इसको हम अभी प्लग इन करते हैं स्मार्ट बल्ब को, और अब हम इसको चालू करके देखते हैं। तो ये देख लीजिए, डायरेक्टली जब हम इसको चालू करते हैं तो इसका कलर वाइट होगा, मतलब जैसे नॉर्मल बल्ब जलते हैं उस तरह से ये जलेगा। अगर इसका कलर चेंज करना है तो आपको ऐप से कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, मतलब डायरेक्टली अगर आप प्लग इन करोगे इसका आपको वाइट में ही मिलेगा कलर। अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहते हैं या फिर कुछ भी आप कंट्रोल करना चाहते हैं, सीन्स प्ले करना चाहते हैं, तो आपको इसको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं किस तरह से हम अभी इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, सेटअप कर सकते हैं विप्रो ऐप या फिर एलेक्सा डिवाइस से। तो अगर आप इसको डायरेक्टली आपके एलेक्सा इको डिवाइस से कनेक्ट करना चाहते हैं तो इसको डायरेक्टली आप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पहले आपको इसको विप्रो का ऑफिशियल ऐप आता है उससे उस पर आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं हम किस तरह से पहले हम इस बल्ब को विप्रो के ऑफिशियल ऐप से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और बाद में किस तरह से इको डॉट डिवाइस पे हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो विप्रो स्मार्ट बल्ब आपको अगर कॉन्फ़िगर करना है तो विप्रो ऑफिशियल ऐप में तो आपके पास इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, मतलब आपके पास वाईफाई कनेक्शन होना चाहिए, एक राउटर होना चाहिए और उसमें वाईफाई कनेक्शन होना चाहिए चालू एक्टिव। अगर आपके पास वाईफाई कनेक्शन नहीं है तो आप आपका फ़ोन का हॉटस्पॉट चालू कर सकते हैं और उस उससे भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आपके फ़ोन में आप ऐप स्टोर में चले जाइए। ऐप स्टोर में चले जाने के बाद यहाँ पे विप्रो नेक्स्ट स्मार्ट होम करके ये ऐप डाउनलोड कीजिए। जैसे कि मैंने आपको बोला था, आप डायरेक्टली इको डिवाइस से डायरेक्टली कनेक्ट नहीं कर पाओगे, क्योंकि पहले आपको यहाँ पे विप्रो के ऐप में आपको रजिस्टर करना पड़ेगा अकाउंट, बाद में ही आप एलेक्सा इको डिवाइस में आप ये कॉन्फ़िगर कर पाओगे बल्ब। तो इंस्टॉल होने के बाद ये ऐप लॉन्च कीजिए। तो यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी अकाउंट तो नहीं है, तो हम अभी यहाँ पे साइन अप करते हैं। तो यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन अग्री कीजिए। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इंडिया सिलेक्ट होगा आपके कंट्री, और नीचे आपकी ईमेल आईडी डाल दीजिए। ईमेल आईडी डालने के बाद गेट वेरिफिकेशन कोड पे टैप कर दीजिए। आपके ईमेल आईडी पे वेरिफिकेशन कोड आ जाएगा, वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। वेरिफिकेशन कोड यहाँ पे एंटर कीजिए और ओके बटन पे टैप कीजिए। और नेक्स्ट पेज पे आपको पासवर्ड सेट करना होगा आपके अकाउंट के लिए, तो आप आपका पासवर्ड सेट कीजिए अकाउंट के लिए, विप्रो अकाउंट के लिए। यहाँ पे पासवर्ड सेट करने के बाद डन बटन पे टैप कर दीजिए। तो आपका अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है इस विप्रो ऐप पे। तो यहाँ पे आपको अभी होम पेज पे ऐड डिवाइस करके ऑप्शन मिलेगा, तो इस पे टैप कीजिए। और नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे लाइट सोर्स वाईफाई है, इस पे टैप कीजिए। तो आपको यहाँ पे परमिशन अलाउ करना है, allow only while using this app. यहाँ पे आपका वाईफाई कनेक्शन आपका डिटेक्ट हो जाएगा या फिर हॉटस्पॉट का कनेक्शन। आप आपका वाईफाई कनेक्शन का यहाँ पे पासवर्ड एंटर कीजिए और नेक्स्ट बटन पे टैप कर दीजिए। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे हमको प्रॉम्प्ट आ रहा है कि आपका अभी आपको अभी आपका बल्ब रीसेट करना पड़ेगा, जो कि आप कर सकते हैं पावर ऑन ऑफ करके तीन टाइम, मतलब ऑन ऑफ आपको तीन बार करना है। तो वह करने के बाद आपका बाद में बल्ब ब्लिंक करने लगेगा। तो ब्लिंक करने का मतलब है आप बल्ब रीसेट हो चुका है। सो इस तरह से आपको ब्लिंक शो कर रहा है इमेज में, उस तरह से आपको आपका बल्ब ब्लिंक करवाना है। तो चलिए हम तीन बार ऑन ऑफ करते हैं बल्ब। तो अभी हमारा बल्ब ब्लिंक कर रहा है, जैसे कि इमेज में डिस्प्ले हो रहा है। तो इसका मतलब है हमारा बल्ब रीसेट हो चुका है। को यहाँ पे कंफर्म इंडिकेटर रैपिडली ब्लिंक पे टैप करना है और नेक्स्ट बटन पे टैप करना है। तो आपका अभी डिवाइस ऐड हो रहा है, मतलब स्कैन हो रहा है हमारा डिवाइस। तो बल्ब ब्लिंक होना बंद हो चुका है और हमारा डिवाइस भी रजिस्टर हो चुका है और ऐड हो चुका है। तो यहाँ पे देख लीजिए विप्रो स्मार्ट बल्ब सक्सेसफुली हमारा ऐड हो चुका है ऐप के अंदर। अभी हम यहाँ पे डन बटन पे टैप करते हैं तो यहाँ पे होम पेज पे हमारा बल्ब शो अप कर रहा है। तो अब हम विप्रो ऐप की मदद से हमारा बल्ब कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे सेटिंग्स लोड हो रही है जिसको थोड़ा टाइम लग सकता है। तो ये देख लीजिए सेटिंग सक्सेसफुली अप्लाई हो चुकी है। तो टैप करते हैं हम विप्रो बल्ब पे। तो यहाँ पे हम इसका टेम्परेचर आगे नीचे कर सकते हैं, मतलब इसकी ब्राइटनेस कम नीचे कर सकते हैं और ऊपर की तरफ हम इसको कूल और वार्म का इफेक्ट दे सकते हैं। तो ये देख लीजिए यहाँ पे ड्रैग किया तो कूल आता है, तो यहाँ पे ये किया तो वार्म लाइट आपको मिल जाएगी। तो अगर कलर में चाहिए तो कलर पे टैप कीजिए और यहाँ पे सभी कलर्स यहाँ पे अपीयर करेंगे। तो आप ये सर्कल ड्रैग कीजिए, जो भी कलर चाहिए आपको वहाँ पे ड्रैग कीजिए और आपका वही कलर मिल जाएगी आपके बल्ब पे। देख लीजिए, और आपकी इसको और आपको यहाँ पे ब्राइटनेस आगे नीचे कर सकते हैं, डिम कर सकते हैं इसको, और यहाँ पे नीचे कॉन्ट्रास्ट है इसका। तो आपके चॉइस के हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे सीन के अंदर आपको बहुत सारे सीन्स मिल जाएंगे, मतलब सीन्स मिल जाएंगे जिस पे आप टैप करके अप्लाई कर सकते हो सीन्स। तो कलरफुल में आपको कलरफुल बल्ब मिलेगा, मतलब जो कि इसका रैंडम कलर आपको चेंज होता रहेगा बल्ब का। कलरफुल सीन को क्लिक किया तो बाद में डेजलिंग में कुछ डेजल सा आपको इफेक्ट मिलेगा बल्ब का, जिसमें भी रैंडम कलर आपको मिलेगा, चालू रहेगा बल्ब पे। तो इस तरह से सारे इफेक्ट आपको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ सीन में से सभी इफ़ेक्ट्स आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप चाहिए तो आप इसको सीन को एडिट भी कर सकते हैं आपकी चॉइस के हिसाब से। तो ये रहे सेटिंग्स इसके तीन। और यहाँ पे नीचे आप इसको टाइमर भी सेट कर सकते हैं बल्ब का, इतने इतने टाइम पे आपको चाहिए बल्ब चालू, या फिर शेड्यूल भी कर सकते हैं, मतलब इतने टाइम को आपको ये बल्ब चलाना है। तो ये सब ऑप्शंस यहाँ पे आपको विप्रो ऐप में आपको मिलता है। और बाहर आप होम पेज पे चले जाएंगे तो यहाँ पे ऑन ऑफ बटन भी आपको मिलेगा बल्ब के साइड में। तो यहाँ से आप ऑन ऑफ बटन पे टैप करके डायरेक्टली ऑन ऑफ कर सकते हैं आपका बल्ब। तो यह सब आपको ऑप्शंस मिलते हैं विप्रो ऑफिशियल ऐप में। अगर आपके पास एलेक्सा का डिवाइस नहीं है तो यहाँ पे जो विप्रो का ऐप है इससे ही आप आपके बल्ब को कंट्रोल कर सकते हैं। ऑलमोस्ट सभी के सभी आपको ऑप्शन मिलते हैं। अगर आपके पास एलेक्सा का डिवाइस है और आप उस पर ये स्मार्ट बल्ब ऐड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं आप। तो चलिए देखते हैं किस तरह से किया जाता है। जैसे कि मैंने बोला था आप डायरेक्टली नहीं कर सकते हो एलेक्सा डिवाइस पे, पहले आपको जो मैंने अब यहाँ पे पहले दिखाया था आपको विप्रो ऐप पे रजिस्टर करना पड़ेगा अकाउंट, बाद में ही आप एलेक्सा इको डिवाइस पे आपका विप्रो स्मार्ट बल्ब ऐड कर सकते हैं। तो चलिए इसको किस तरह से ऐड किया जाता है देखते हैं हम। तो विप्रो स्मार्ट बल्ब आपके एलेक्सा डिवाइस से लिंक करने के लिए आपको यहाँ पे आपके फ़ोन में आपको Alexa Amazon Alexa app launch करना होगा। यहाँ पे लॉन्च करने के बाद डिवाइसेस सेक्शन पे चले जाइए। डिवाइसेस सेक्शन में your smart home skills पे टैप कीजिए। यहाँ पे एनेबल स्मार्ट होम स्किल्स पे टैप कीजिए और यहाँ पे आपको विप्रो नेक्स्ट स्मार्ट होम करके ऑप्शन मिलेगा, उस पर टैप कर दीजिए। और यहाँ पे आपको एनेबल टू यूज़ पे टैप करना है और आपका अकाउंट लिंक करना है। तो यहाँ पे आपको आपका अकाउंट का लिंक करना पड़ेगा। तो क्योंकि यहाँ मेरे पास विप्रो का ऐप इंस्टॉल्ड है तो विप्रो ऐप पे यहाँ पे टैप करता हूँ। अगर आपके पास ऐप इंस्टॉल्ड नहीं तो ब्राउज़र पे ओपन करना होगा और आपके विप्रो अकाउंट में जो अकाउंट है आपका उसके अकाउंट के डिटेल से आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन होना पड़ेगा। तो क्योंकि हमने पहले ही ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है ऐप और उस पर रजिस्टर किया है अकाउंट, तो ऐप पे टैप करता हूँ, ओपन विद ऐप, और यहाँ पे हम लिंक करते हैं। तो यहाँ पे एग्री एंड लिंक बटन पे टैप कीजिए, आपका लिंक हो जाएगा बाद में। और यहाँ पे सक्सेसफुली लिंक हो चुका है तो क्लोज बटन पे टैप कर दीजिए। तो यहाँ पे डिस्कवर हो रहा है अभी बल्ब हमारा, और डिस्कवर डिवाइसेस पे टैप कीजिए डिस्कवर करने के लिए। तो अभी हमारा यहाँ पे स्मार्ट बल्ब डिस्कवर हो रहा है, इसको पैंतालीस सेकंड्स तक टाइम लग सकता है। तो Wipro light found and connected, मतलब अब हमारा विप्रो का डिवाइस कनेक्ट हो चुका है। क्लोज करते हैं इसको और यहाँ पे चूज़ ग्रुप आप चूज़ कर सकते हैं, तो चूज़ ग्रुप पे टैप कीजिए और आप सिलेक्ट कीजिए बाद में आपका स्मार्ट एलईडी बल्ब कहाँ पे प्लेस किया है आपने। यहाँ पे मैंने बेडरूम पे प्लेस किया है तो बेडरूम सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे विप्रो ऐड हो चुका है तो इस पर कंटिन्यू बटन पे टैप करते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए कमांड्स है, तो आप आपके बल्ब को वॉइस कमांड दे सकते हैं।
Alexa, turn off the Wipro bulb.
तो चलिए देखते हैं voice command देके। तो देख लीजिए सक्सेसफुली हमारा टर्न ऑफ हो चुका है बल्ब।
Okay.
तो चलिए देखते हैं वॉइस कमांड देके।
Alexa, turn on Wipro bulb.
Okay.
तो इस तरह से काम कर रहा है हमारा स्मार्ट बल्ब वॉइस कमांड से।
Alexa, turn off Wipro bulb.
Okay.
Alexa, turn on Wipro bulb.
Okay.
Alexa, turn off the bedroom lights.
Alexa, turn on the bedroom lights.
और देख लीजिए बहुत ही बढ़िया रिस्पॉन्स है, ऑन ऑफ इंस्टेंटली कर रहा है।
Alexa, change bedroom light color to blue.
तो देख लीजिए कलर भी इस तरह से चेंज हो रहा है वॉइस कमांड से।
Alexa, change bedroom light color to red.
देख लीजिए बहुत ही बढ़िया रिस्पॉन्स है।
Alexa, change bedroom light color to white. Alexa, change bedroom light color to yellow.
तो वॉइस Command से आप पूरे बल्ब को कंट्रोल कर सकते हैं एलेक्सा इको डिवाइस की मदद से। तो इस तरह से आप आपका बल्ब ऐड कर सकते हैं और यहाँ पे ऐप के अंदर ही आप यहाँ से आप कंट्रोल भी कर सकते हैं। देख लीजिए जो आपका बल्ब ऐड है तो यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन भी है, तो यहाँ से भी आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। बहुत सारे कॉन्फ़िगरेशन है यहाँ पे जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे डिवाइसेस के अंदर हमारा बल्ब सक्सेसफुली ऐड हो चुका है, जो कि हम यहाँ से भी ऐप में से डायरेक्टली टैप करके ऑन ऑफ कर सकते हैं।
Alexa, turn off the bedroom lights. Turn on bedroom lights. Alexa, change the bedroom light color to blue.
तो इस तरह से आप आपका Wipro smart L E D bulb Wipro smart app में और Amazon Alexa app में इस तरह से आप Configure कर सकते हैं और वॉइस कमांड से बाद में आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं।
Alexa, change the bedroom light color to blue.
So that's it for today, have a nice day, good bye.